Hello everyone, I am Sonam, welcome back to my YouTube channel APNA VIDYALAY। आज के इस वीडियो में हम
इस वीडियो में हम आप सभी को बताने वाले गद्यांश हल करने का ट्रिक, जो कि आपके बोर्ड एग्जाम में 10 नंबर का आता है, यानी बिल्कुल पक्का है कि ये 10 नंबर आपके बोर्ड एग्जाम में रखा हुआ है हिंदी में। तो यहाँ पे हम आपको क्लास 12th हिंदी की गद्यांश किस तरीके से ट्रिक से हल करें इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। इससे पहले मैंने पद्यांश हल करने का ट्रिक बता चुके, अगर आप नहीं देखे तो चैनल पे वीडियो अपलोड है, वहाँ से जाकर देख सकते हैं। तो यहाँ पे हम आपको सबसे महत्वपूर्ण गद्यांश यानी जो आपके बोर्ड एग्जाम में आएगा बिल्कुल वही गद्यांश को हल करके हम आपको बताएंगे। तो यहाँ पे हम आपको बिल्कुल उत्तर के साथ और बिल्कुल बारीकी से बताने वाले हैं। और इस तरीके से जैसे मैं बताऊंगी उस तरीके से अगर आप लोग लिखेंगे तो आपको बिल्कुल पूरे नंबर मिलेंगे। तो आपको वीडियो को बिना स्किप किए लास्ट तक देखना है, तभी आप लोग गद्यांश हल कर सकेंगे ट्रिक से। तो यहाँ पे सबसे पहले अगर आप लोग लाइक नहीं किए वीडियो को तो सबसे पहले लाइक कर दीजिए और चैनल पे नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो ये जो आपके बोर्ड एग्जाम में आता है ये 10 नंबर का आता है, ठीक है। और इनसे रिलेटेड 5 क्वेश्चन नी-, नीचे दिए रहते हैं जिनको आपको पढ़कर यानी इसी पैसेज पैराग्राफ में से आपको इन पांचों क्वेश्चनों का आंसर देना होता है। तो यहाँ पे हम आपके लिए लाए हैं कुछ इंपॉर्टेंट गद्यांश जो आपके बोर्ड एग्जाम में जरूर आएगा। तो य-, तो यहाँ पे देखिए जिस तरीके से दिया हुआ है इसी तरीके से आपके बोर्ड एग्जाम में भी पैराग्राफ दिया रहेगा, वो किसी भी चैप्टर का हो सकता है। तो आपको अगर पहचानने की ट्रिक याद है तो आप लोग इसको पहचान जाएंगे कि ये किस चैप्टर का है। अगर आपको नहीं आता तो हमारे चैनल पे वीडियो अपलोड है ट्रिक पहचानने की, वहाँ से आप लोग जाकर देख सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए इसी तरह के पैराग्राफ आपके बोर्ड एग्जाम में दिए रहेंगे और दो दिए रहेंगे, एक रहेगा किसी और चैप्टर से, एक किसी और चैप्टर से। तो आपको यहाँ पे नीचे 5 क्वेश्चन दिए रहेंगे, जिस पैराग्राफ के पांचों क्वेश्चनों का आंसर अगर आपको आता हो उसी को आप लोग कीजिए, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए दिया हुआ है, पहले इसको आप लोग क्लियरली पढ़ लीजिएगा। भूमि का निर्माण देवों ने किया, यहाँ से लेकर आवश्यक धर्म तक आप लोग पढ़ लीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ से पढ़ने के बाद ये होता है कि जो पांचों क्वेश्चन है इसका आंसर आपको इसी में से पढ़कर देना होता है। तो आप लोग अगर इसको पढ़ लेंगे तो आंसर देने में काफ़ी आसानी होगी। तो यहाँ पे देखिए पहला जो क्वेश्चन होता है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है और इसी को देखकर आपको टीचर 10 नंबर देते हैं। यानी अगर पहले क्वेश्चन का आंसर आप लोग रॉन्ग कर देंगे, गलत कर देंगे तो टीचर आपको एक भी नंबर नहीं देगा। तो यहाँ पे देखिए उपयुक्त गद्यांश के शीर्षक एवं लेखक का नाम आपको लिखना है। तो काफ़ी ट्रिक से किस तरीके से लिखेंगे कि आपको टीचर पूरे नंबर देंगे। तो यहाँ पे पहला ये क्वेश्चन रह गया, ठीक है। दूसरा है राष्ट्रभूमि के प्रति हमारा आवश्यक कर्तव्य क्या है, और फिर उसके बाद नेक्स्ट है यह पृथ्वी सच्चे अर्थों में क्या है। और पांचवा क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है और इसको किस तरीके से लिखेंगे ये भी हम बताएंगे। रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए। तो यहाँ पे पहले क्वेश्चन का पहले हम आंसर देख लेते हैं कि उपयुक्त गद्यांश के शीर्षक एवं लेखक का नाम लिखिए। तो यहाँ पे आंसर आप देखते हैं।
तो यहाँ पे देखिए आपको बोर्ड एग्जाम में कुछ इस तरीके से इसके आंसर को लिखना है। तो यहाँ पे देखिए जैसे जो भी पैराग्राफ का आप कर रहे हैं उसका छोटा सा आगे का जो लाइन है यहाँ पे जैसे भूमि का निर्माण और यहाँ पे डैश डैश आवश्यक धर्म यानी लास्ट वाले लाइन को आपको लिख देना है। फिर उसके बाद यहाँ पे उत्तर डालना है। उत्तर में आपको पहले का जो उत्तर था यानी जो क्वेश्चन था वो था शीर्षक और लेखक का नाम लिखना है। तो आपको कुछ इस तरीके से लिखना है जिससे कि आपको पूरे नंबर मिलेंगे। वह प्रस्तुत गद्यांश का शीर्षक है, तो जो शीर्षक है उसको ब्लैक पेन का यूज करना है। वहाँ पे राष्ट्र का स्वरूप यानी कि वो राष्ट्र के स्वरूप का जो पैराग्राफ है वो लिया गया, ठीक है। और तथा इसके जो लेखक है वो वासुदेव शरण अग्रवाल है। तो आप लोग इस तरीके से पहले क्वेश्चन का आंसर लिखेंगे। फिर उसके बाद देखेंगे हम नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन देख सकते हैं कि राष्ट्रभूमि के प्रति हमारा आवश्यक कर्तव्य क्या है, ठीक है। तो इसका आंसर आपको इसी पैराग्राफ में मिल जाएंगे। तो वह है उसके भौतिक रूप, सौंदर्य और समृद्धि के प्रति सचेत होना हमारा आवश्यक कर्तव्य है, ठीक है। तो आप लोग दूसरे नंबर का आंसर डालकर इसको आप लोग अब लिख लीजिए, ठीक है। तो इस तरीके से आपको, तो यहाँ पे देखिए राष्ट्रभूमि के प्रति हमारा आवश्यक कर्तव्य उसके भौतिक रूप, सौंदर्य और समृद्धि के प्रति सचेत होना है, ठीक है। तो ये हो गया हमारा सेकंड। फिर उसके बाद देखेंगे थर्ड। उसके बाद देखिए थर्ड क्वेश्चन जो है वो किस प्रकार की राष्ट्रीयता को लेखक ने निर्मूल कहा है, ठीक है। तो आपको इसी पैराग्राफ में इसका आंसर देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि इसका आंसर कुछ इस तरीके से, जो राष्ट्रीयता पृथ्वी के साथ नहीं जुड़ी वह निर्मूल होती है, ठीक है। तो यही है इसका आंसर, आप लोग इसको लिख लीजिए। तो यहाँ पे देखिए लेखक ने कहा है कि जो राष्ट्रीयता पृथ्वी के साथ नहीं जुड़ी वह निर्मूल होती है, ठीक है, वही बिल्कुल आंसर है। फिर उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग देख सकते हैं कि यह पृथ्वी सच्चे अर्थों में क्या है, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग इसी पैराग्राफ में से आप सभी को आंसर देखने को मिल कि यह पृथ्वी सच्चे अर्थों में समस्त राष्ट्रीय विचारधाराओं की क्या है, जननी है, यानी माता है, ठीक है। तो आप लोग इसको लिख लीजिए। तो यहाँ पे आपको इस तरीके से लिख लेना है कि यह पृथ्वी सच्चे अर्थों में समस्त राष्ट्रीय विचारधाराओं की जननी है। तो यहाँ पे देखिए जो नेक्स्ट क्वेश्चन है जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है और इसको ट्रिक से लिखा जाता है, वह है रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए। यानी रेखांकित अंश क्या होता है, जिसके यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि जो भी लिखा हुआ है, ठीक है, यहाँ पे पैराग्राफ, तो इसके नीचे अंडरलाइन है, तो लाइनिंग किया गया है उसी यहाँ से, जैसे राष्ट्रीयता से लेके धर्म है, यहाँ पे क्या है, शब्दों के नीचे अंडरलाइन किया गया, तो जिन शब्दों के नीचे अंडरलाइन किया गया सिर्फ उन्हीं का आपको व्याख्या करना है। ये नहीं कि आपको इधर के भी जो शब्द हैं उनका भी व्याख्या करना है, नहीं, सिर्फ अंडरलाइन जिसके यहाँ पे लाइनिंग है जिसके शब्द के नीचे, उन्हीं का सिर्फ आपको व्याख्या करना है। तो रेखांकित अंश का यही अर्थ होता है। तो यहाँ पे जो रेखांकित अंश है, यहाँ पे राष्ट्रीयता की जड़ें पृथ्वी में जितनी गहरी होगी, यहाँ से लेकर आपको आवश्यक धर्म तक, यहाँ तक का व्याख्या करना है। तो आपको किस तरीके से करना है, अब यहाँ पे तो यहाँ पे आपको डालना है रेखांकित अंश की व्याख्या हेडिंग। फिर उसके बाद देखिए यहाँ पे राष्ट्रीयता की जड़ें पृथ्वी में जितनी अधिक गहरी होंगी उतना ही राष्ट्रीय भावों का अंकुर जो होता है वो पुष्पित एवं पल्लवित होगा। ठीक है, राष्ट्रीयता का आधार जितना अधिक सशक्त होगा, राष्ट्रीय भावनाएं भी उतनी ही अधिक क्या होंगी, विकसित होंगी। ठीक है, अतः प्रारंभ से अंत तक पृथ्वी की भौतिक स्वरूप की जानकारी रखना तथा उसके रूप, सौंदर्य, उपयोगिता एवं महिमा को पहचानना प्रत्येक मनुष्य का क्या होता है, न केवल कर्तव्य है अपितु उसका धर्म भी है। ठीक है, तो ये हो गया रेखांकित अंश की व्याख्या। आपको कुछ इस तरीके से इसके व्याख्या को करना है। तो यही हो गया गद्यांश हल करने की ट्रिक, यानी गद्यांश के प्रश्नों को आप लोग इसी तरीके से हल करेंगे तो आपके बोर्ड एग्जाम में आपको 10 में 10 पूरे नंबर मिलेंगे। तो इसी तरीके से हमने पद्यांश को भी हल करने का ट्रिक बताया और पहचानने की भी ट्रिक चैनल पे अपलोड है, वहाँ से आप लोग जाकर देख सकते हैं। तो आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स में शेयर कर दीजिएगा।
के इस वीडियो में इतना ही। आपको वीडियो कैसा लगा, वीडियो पसंद आए तो एक बड़ा सा लाइक कर दे, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दे, कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you, all the very best, bye bye.